हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही बड़े अपडेट के बारे में बताने वाला हूं। और एक ये सबसे बैड अपडेट है, बैड न्यूज है एपीएस और बीसी संचालक के लिए। जो जो भी एपीएस चलाते हैं या फिर कोई csp चलाते हैं उनके लिए ये बहुत ही बड़ी अपडेट है। यहाँ पे इकतीस दिसंबर से आपका Morpho चलना बंद हो जाएगा, तो इसी के बारे में मैं आपको फुल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी दबा दें। तो यहाँ सबसे पहले मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, ऐसे फालतू बात करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो मैं आ चुका हूँ rd service, ये जो Morpho का वेबसाइट है, यहाँ पे मैं आ चुका हूँ। यहाँ पे मैं आपको लाइव दिखाऊंगा जो भी अपडेट आया है, जो भी नोटिफिकेशन निकल कर आया है, वो सब आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे बाय rd service पे हम क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे क्या ऑप्शन आता है कि आप यहाँ से एक rd service अपने डिवाइस के लिए बाय कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक नया अपडेट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे एक टिक करने का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पे नीचे आपको मोर डिटेल पे अगर आप क्लिक करते हैं, यहाँ पे जो मोर डिटेल है, तो यहाँ पे आपको एक पीडीएफ खुलकर आएगा जिसमें जो नोटिफिकेशन आया है आधार की तरफ से, वही आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे क्या बताया गया है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे यही लिखा है कि जो भी Morpho की E1 और E2 device है जो कि काफ़ी ओल्ड हो चुकी है, तो इनको अब ये काम करना बंद कर देगी। इकतीस दिसंबर से ये जो दोनों डिवाइस है काम नहीं करेगी। सिर्फ Morpho का E3 model का जो डिवाइस है वही काम करेगा। E1 E2 वाला जो डिवाइस है वो आपका वर्क नहीं करेगा, प्रॉपर ही ये आपका वर्क नहीं करेगा। जैसे आपके फिंगर में लाइट जलेगा, जैसे आप कोई काम करेंगे, जैसे किसी का आधार विड्रॉल करना है आपको, तो वहाँ पे आपके डिवाइस में लाइट जलेगा, लेकिन जब कस्टमर अपना फिंगर रखता है तो वो जो डिटेल है वो आधार की वेबसाइट पे जाता है और वहाँ से उसको कंफर्म करके उसका विड्रॉल होता है। लेकिन जब आपका कस्टमर उस पर फिंगर रखेगा तो उसका फिंगर एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, ऐसा आधार की तरफ से ये अपडेट निकल कर आया है। तो अगर आपके पास भी ये 1300E और 1300E2 का डिवाइस है तो आप जो कि नया डिवाइस ले लें, क्योंकि अब ये डिवाइस किसी काम का नहीं है। आप इसको कबाड़े में फेंक दीजिए, अब इसका कोई भी काम नहीं है। अगर आपको Mantra डिवाइस लेना है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Mantra डिवाइस हमारे पास है जो कि आपको कम रेट में मिल जाएगा। इसके लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं। और बाकी यही अपडेट था कि जो भी अगर आपके पास Morpho का E one E two device पहले से है, वो अब काम नहीं करेगा क्योंकि ये जो डिवाइस है ये काफ़ी ओल्ड हो चुका है और आधार की गाइडलाइन के अनुसार इसको अब एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। इसके द्वारा जो भी काम होगा वो एक्सेप्ट नहीं होगा। फिंगर में लाइट जलेगा, फिंगर आपका सही है, फिंगर्स में कोई दिक्कत नहीं है, बस जब जो डिटेल आधार की तरफ भेजा जाता है वहाँ पे आधार इसको रिजेक्ट कर देगा, तो इसलिए ये किसी काम का नहीं है। अगर आपके पास ई थ्री डिवाइस है तो आपके लिए अच्छी खबर है कि आपका ई थ्री डिवाइस काम करेगा, लेकिन ई टू और ई वन आपका काम नहीं करेगा। तो इसके लिए आप कोई नया डिवाइस ले लें। अगर आप मंत्रा लेना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं।